बोलिए शंकर भगवान की जय, बोलिए विष्णु भगवान की जय। ब्रह्मा जी बोलते हैं, श्री कृष्ण सहित अनेक देवी देवताओं और ऋषि मुनियों द्वारा की गई स्तुति सुनकर सृष्टिकर्ता शिव जी से प्रसन्नतापूर्वक हम सबके आगमन का कारण पूछने लगे। रुद्रदेव बोले, हे हरे, हे देवताओं और महर्षियों, मुझे अपने कैलाश पर आगमन के विषय में बताएँ, आप लोग यहाँ किस लिए आए हैं और आपको कौन सा कार्य है, कृपा करके मुझे बताएँ। मुने महादेव जी के इस प्रकार पूछने पर भगवान विष्णु की आज्ञा से मैंने इस प्रकार निवेदन किया है। बो माँ बोले, मैं बोला, हे देवादेव महादेव करुणा सागर, हम सब यहाँ आपकी सहायता मांगने के लिए आए हैं। भगवान, हम तीन होते हुए भी एक सृष्टि के चक्र को नियमित तथा सुचारू रूप से चलाने के लिए हम एक दूसरे के सहयोगी की तरह कार्य करते हैं। हम एक दूसरे के सहायक हैं। हम तीनों के परस्पर सहयोग फलस्वरूप ही जगत के सभी कार्य संपन्न होते हैं। महेश्वर, कुछ असुरों वध आपके द्वारा और कुछ असुरों वध मेरे द्वारा तथा कुछ असुरों वध श्री हरि द्वारा निश्चित हैं। हे प्रभु, कुछ असुर आपके वीर्य द्वारा उत्पन्न पुत्र के द्वारा द्वारा नष्ट होंगे। हे भगवान, आप घोर असुरों का विनाश कर भगवान कर जगत को स्वस्थ और अभय प्रदान करते हैं। हे प्रभु, सृष्टि की रचना, पालन और संहार ये तीनों ही हमारे कार्य हैं। यदि हम अपने कार्य को सही तरीके से नहीं करें तो हमारे अलग अलग शरीर धारण करने का कोई उद्देश्य नहीं है। हे देव, एक ही परमात्मा महेश्वर तीन स्वरूपों में अभिव्यक्त हुए हैं। वास्तव में शिव स्वतंत्र हैं। वे लीला के उद्देश्य से सृष्टि का कार्य करते हैं। भगवान विष्णु उनके बाएँ अंग से प्रकट हुए हैं और मैं ब्रह्मा मैं ब्रह्मा उनके दाएँ अंग से प्रकट हुआ हूँ। रुद्रदेव उनके हृदय से प्रकट हुए हैं, इसलिए वे ही भगवान शिव का पूर्ण रूप हैं। उनकी आज्ञा के अनुसार मैं सृष्टि की रचना और विष्णु जगत का पालन करते हैं। हम अपने कार्य करते हुए विवाह कर सप्तलिंग हो गए। अतः अब भी विवाहित के लिए परम सुंदरी को पत्नी रूप में ग्रहण करें। हे महेश्वर, पूर्वकाल में आपने शिव रूप में हमें एक बात कही थी। आपने कहा था, मेरा एक अवतार तुम्हारे ललाट से होगा, जिससे रुद्र नाम से जाना जाएगा। तुम ब्रह्मा सृष्टिकर्ता होंगे, भगवान विष्णु जगत का पालन करेंगे।
और मैं शिव सगुण रुद्र रूप संहार कर, करने वाला होऊँगा। एक स्त्री के साथ विवाह करके लोक के कार्यों की सिद्धि करूँगा। हे महादेव, अब आपकी कही बात को पूरा कीजिए। हे प्रभु, आपके बिना हम दोनों अपना कार्य करने में समर्थ नहीं हैं। अतः प्रभु, आप ऐसी स्त्री को पत्नी रूप में धारण करें जो कि लौकिक लोकहित के कार्य कर सके। भगवान जिस प्रकार लक्ष्मी विष्णु की है, सरस्वती सहधर्मिणी है, उसी प्रकार आप भी अपने जीवन साथी को स्वीकार कीजिए। मेरी यह बात सुनकर महादेव भी मुस्कुराने लगे और हमसे इस प्रकार बोले। उन्होंने कहा, हे ब्रह्मा, हे विष्णु, तुम मुझे सदा से अत्यंत प्रिय हो। तुम समस्त देवताओं में श्रेष्ठ और त्रिलोक के स्वामी हो, परंतु मेरे विवाह का करना उचित नहीं है। मैं सदैव तपस्या में लीन रहता हूँ। इस संसार में मैं सदा विकृत रहता हूँ। मैं तो एक योगी हूँ जो सदैव निवृत्त के मार्ग पर चलता है। घर गृहस्थी भला मेरा, घर गृहस्थी से भला मेरा का काम, क्या काम? मैं तो सदैव आत्मरूप हूँ, जो माया से दूर है, जिसका शरीर अवधूत है, जो ज्ञानी आत्मा को जानने वाला और कामना से शून्य हो, भोगों से दूर रहता है, जो विकारी है, अविकारी। भला उसे संसार में स्त्री से क्या प्रयोजन? मैं तो योग करते ही आनंद का अनुभव करता हूँ। जो मनुष्य ज्ञान से रहित है, वे ही भोग को अधिक महत्व देते हैं। विवाह एक बहुत बड़ा बंधन है, इसलिए मैं विवाह के बंधन में नहीं बंधना चाहता। आत्मा का चिंतन करने के कारण मेरी लौकिक स्वार्थ में कोई रुचि नहीं। फिर भी जगत में हित के लिए तुमने जो कहा है मैं करूँगा। तुम्हारे कहे अनुसार विवाह भी अवश्य कर लूँगा, क्योंकि मैं सदा अपने भक्तों के वश में रहता हूँ। परंतु मैं ऐसी स्त्री से विवाह करूँगा जो योगिनी और इच्छा अनुसार रूप धारण कर सके हो। जो मैं योग साधन करूँ तो वह मैं योगिनी हो जाए, जब मैं काम सख्त हूँ तब वह कामनी हो जाए। ऐसी स्त्री ही मुझे पत्नी रूप में स्वीकार कार्य होगी। मैं सदैव शिव चिंतन में लगा रहता हूँ। जो स्त्री मेरे चिंतन में विघ्न डालेगी वह जीवित नहीं रह सकेगी। मैं विष्णु और ब्रह्मा हम सभी शिव के अंश हैं, इसलिए हम सदा ही उनका चिंतन करते हैं। उनके चिंतन के लिए मैं बिना विवाह किए रह सकता हूँ। अतः मुझे ऐसी स्त्री, ऐसी पत्नी प्रदान कीजिए जो मेरे अनुसार ही कार्य करे। यदि वह स्त्री मेरे कार्य में विघ्न डालेगी तो मैं उसे त्याग दूँगा। विवाह हेतु शिव के स्वीकृत पाकर मैं अपने विष्णु प्रसन्न हो गए। फिर मैं विनम्रता पूर्वक भगवान शिव से बोला, हे नाथ महेश्वर प्रभु, आपको जिस प्रकार की स्त्री की आवश्यकता है वह ऐसी ही स्त्री के विषय में सुनाओ सुनो। हे प्रभु, भगवान शिव की पत्नी उमा ही विभिन्न अवतारों को धारण कर कर पृथ्वी पर प्रकट हुई है, होती है और सृष्टि के विभिन्न कार्यों को पूरा करने में अपना सहयोग प्रदान करती है। उन्हीं देवी उमा ने लक्ष्मी रूप धारण कर श्री हरि को वरा। सरस्वती रूप में वे मेरी अर्धांगिनी बनी। अब वही देवी लोकहित के लिए अपने तीसरे अवतार में अवतरित हुई है। उमा देवी प्रजापति दक्ष की कन्या के रूप में अवतार लेकर आपको पति रूप में पाने की इच्छा है, इसलिए घोर तपस्या कर रही है। उनका नाम देवी सती सती ही आपकी भार्या होने के योग्य है। वे महातेजस्विनी ही आपको पति रूप में प्राप्त करेगी। हे भगवान, आप उनकी कठोर तपस्या को पूर्ण करके उन्हें फलस्वरूप रूप वरदान प्रदान कीजिए। उनके तपस्या का प्रयोजन आपके, आपको पति रूप में प्रदान करना ही है। अतः प्रभु, आप देवी सती की कामनाओं को पूरा कीजिए। हम सभी देवी देवताओं की यही इच्छा है, हम आपके विवाह के उत्सव देखना चाहते हैं। आपका वही विवाह तीनों लोकों को सुख में प्रदान करेगा तथा सभी के लिए मंगल होगा। तब भगवान शिव बोले, आप सबकी आज्ञा मेरे लिए सबसे ऊपर है, क्योंकि मैं सदैव अपने भक्ते के, भक्तों के अधीन हूँ। आपकी इच्छा अनुसार मैं देवी सती द्वारा तपस्या पूरी कर उनसे विवाह अवश्य करूँगा। भगवान शिव से ये वचन पाकर हम सब वहीं से प्रसन्न हो, होते हुए चले गए और उनसे आज्ञा लेकर अपने अपने घर को धाम चले गए। बोलिए शंकर भगवान की जय। ये थी सती रूप की कथा।